हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज बनाते हैं कच्छे चावल से बहुत टेस्टी और एकदम हेल्दी नास्ता और इसके साथ हम एक बहुत ही टेस्टी चटपटी सी चटने भी बनाएंगे तो पूरा वीड स्टाइम कम है तो आप इसे 2 से 3 घंटे के लिए भी बिगो के ले सकते हैं अब इस पाणी को हटा देंगे और एक मिक्सिका जार ले लेंगे और इसमें हम ये सारा चावल डाल देते हैं अब यहां पर मैंने इसमें डाल दी है तीन हरी मिर्च और एक इंच अद्रक का तुकड़ा डाल दिये है और इसे पीस लेंगे और यह ना चावल में जो पानी है उसी से पीस जाता है उपर से मैंने पानी नहीं डाला है देखिए चावल अच्छे से पीस चुका है तो अभी क आप करते हैं और देखे यहां बस से मिक्स कर देते हैं सब करते हैं चाववल फीर के करके में वो इसमें मिला देते हैं और आरे हैं और फॉर इसको बहुंत कर दो दो मिनट के लिए फेंट लिए अब यह अच्छे से मिक्स हो गया है इसे हम रख देते हैं 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए तब तक हम चटनी बना के लिए तो यहां एक मिक्सी के चार में एक प्यास दो टमाटर ले लिए हैं और इसी के साथ इसमें हरी मिर्स डाल देंगे और साथ में लसुन वी डाल और यहां मैंने थोड़े से यहां पे करी पत्ता डाल दिया है और एक चोथाई कप से यहां पे नारियल का ब्रदा डाल दिया है फ्रेस नारियल है तो वह भी ले सकते हैं अब इसे हलका दरदरा सा मैंने फीस लिया है अब गैस पे एक पैंट चड़ा दिया है इसमें हम एक पड़े चमप से तेल डाल देंगे देल जैसे हमारा गरम हो गारतु इसमें क做 राइ मिर्च और करी पत्तर डाल दिंगे और इसी के साथ एक चमप से भर यह हम इसमें एड़ कर देंगे और बड़िया से इसमें मिला देंगे मिक्स करेंगे और इसे हमने अच्छे से इसमें पका लेना है बड़िया से भून लेना है तो यहां पर यह अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें हम सबसे पहले नमक डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से पूरा पानी सूखनी जाता है और यह देखे यहां पर यह अच्छे से पक चुका है पानी भी अच्छे से सूख गया है और यह हलका हलका तेल भी छोड़ने लगा है अब गैस का फ्लेम आफ कर दिया है और एक चमस से नीमबू का रस इसमें मिला दिया है और यह चटनी हमारी तो ये देख़े बहुत इale चटने ओविक व्याषा फटे tourists अब भाद किया है दीтак ah3 तो इसके लिएम सब्सक्राइए नासता बनाता तो इसके लिए मैंने ना यहां वी थाली यह इसमें थोड़ा सा जर डालें और पार युच्छा-गैख कर देगे या फिर अगर आप तो अब यहाँ पर बैटर है, यह भी अच्छ से फूल गया है, मैंने इसे फरेज में रख दिया था। और पढ़ियसे से एक बार मिक्स करेंगे, काफी गाड़ा हो गया है, थोड़ा सा इसमें पाने डाल के पढ़ियसे से चला लेंगे, एक बार मिक्स कर देंगे, अब यहां पे इसमें नमक डाल देंगे, टेस्ट के इसाब से, और दो जममसी यहां पे रिफाइंड ओल डाल दे और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी से सब्सक्राइब कर दीज़ 20 जाद चयार क्या तो यहां पर देखिए बैटर हमारा अच्छे से मिक्еш ओगया है यह रेडी है तो आब यहां जो ज़ारी ली थी उसे मैने एक कड़ाई में लगा दिया है इस तरीके से कड़ाइ में पानी अच्छे से उबल रहा है तो अब यह पैटर हम इस ब्लेट में डाल देंगे पूरा ही डाल देते अब दीन क sprouts पुका को पर बाघर में और उपर से तोड़ा सा इसमें इस तरीके से लाल मिर्स टाल देंगे ना तो नास्ता देखने में सुन्धर लगता है तो यह इस तरीके से मैंने लगा दिया अब किसे हम 12-15 मिनिट के लिए पकने देते हैं अब हम इसको इसमें से निकाल लेंगे तो देखिए मैंने इसे निकाल लिया है अब हम क्या करते हैं इसको अपने पसंद के इसाफ से छोटे बड़े पीसिस में इस तरीके से काट लेंगे थोड़ा सा ये ठंडा होगा ना तभी कट करना है तो अब यहां मैंने इस तरीके से कट कर दिया है इसे और ये मैंने लिया है राई कड़ी पत्ता हरी मिर्च और हींग का तड़का बना लिया है और ये तड़का हम पूरे नास्ते में इ कि इसे निकाल के दिखाती हूं कि यह कितना soft और spongy बना है द गलकुल जालीदार बहुती soft बना है और देखने में देखिए कितना सुन्दर रहे है और यह खाने में भी बहुत है तेस्टी लगता है और साथ के साथ ये healthy भी है और कम चीजों के साथ भी ये बनके तयार होता है देखे कितना soft है तो आप भी इसे जरूर से बना के try कीज़ेगा और अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर से कीज़ेगा चैनल पे आप नए हैं त तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और साथ के साथ रेसेपी को भी जरूर से सेल कीज़ेगा तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और रेसेपी के साथ तब तक के रिए बाई